ये एनिमेटेड सीरीज आपको फर्स्ट एपिसोड में ऐसा फील देगी कि आप जस्टिस लीग की कॉपी देख रहे हो, बट यकीन मानो ऐसा कुछ भी नहीं है। इसका फर्स्ट एपिसोड थोड़ा बहुत ऐसी फीलिंग दे सकता है, लेकिन इसकी स्टोरी बिल्कुल ही डिफरेंट है। आज की इस वीडियो में मैं बात करूंगा invincible animated series के बारे में, जिसे Amazon पर रिलीज किया गया है। टोटल इसके अंदर आठ एपिसोड है और हर एपिसोड तकरीबन चालीस से पैंतालीस मिनट का। अब आप मल्टीप्लाई कर लेना आठ इंटू में चालीस से पैंतालीस मिनट, जो भी आपके टाइम में आएगा वो मतलब इसका टोटल टाइम निकल के आ जाएगा। इस सीरीज के सारे के सारे एपिसोड अब रिलीज हो चुके हैं। जब मैंने इसकी वीडियो बनाई थी तब दो या तीन ही एपिसोड आए थे, तो अब जब इसके सारे एपिसोड आ चुके हैं, सारी की सारी कंप्लीट मैं देख चुका हूं, तो क्यों ना इसके ऊपर वीडियो बनाऊं। तो ये मेरे दिमाग में ख्याल आया, वैसे बनानी तो बनती है क्योंकि मैं अपनी प्यारी सी भोली भाली जनता को बताना तो चाहूंगा ना, जो चालीस से पैंतालीस या बीस से तीस या दस से बीस जितने भी लोग हैं, जितनी प्यारी सी भोली भाली जनता है, उनको बताऊं कि ये एनिमेटेड सीरीज कैसी है। तो इसकी कहानी के बारे में चर्चा कर लेते हैं। वैसे कहानी पर जाने से पहले एक छोटी सी वार्निंग दे देता हूं, इसमें स्पॉइलर हो सकते हैं, लेकिन वो स्पॉइलर आपका इंटरेस्ट घटाएगा नहीं बल्कि बढ़ाएगा, विपरीत होने वाला है। तो कहानी पर आते हैं। कुछ लोग हैं जिनके पास सुपर पावर है और उन लोगों की सुपर पावर मतलब जो भी इनकी टीम है उनको गार्डियन ऑफ गैलेक्सी कहा गया। और इसके अंदर सबसे पावरफुल एक जो सुपर हीरो है उसका नाम है ओमनी मैन, जो एक किसी दूसरे प्लेनेट से है। उस प्लेनेट का नाम क्या है, विल्ट्रम वुल्ट्रम, वैसे क्या फर्क पड़ता है, एग्जाम में थोड़ा ना आने वाला है। जब ओमनी मैन अर्थ पे आया तो इससे एक लड़की से प्यार हुआ, उससे उसने शादी की, फिर यहाँ पर इन दोनों की फैमिली स्टार्ट हुई, इनका एक बेटा हुआ, सत्रह साल की उम्र में जाके इसको पावर मिली। अब स्पॉइलर की बारी, ये जो गार्डियन ऑफ गैलेक्सी है इन पूरी की पूरी टीम को खत्म कर दिया जाता है, मार दिया जाता है, और इसको खत्म करने वाला है, मारने वाला होता है ओमनी मैन। इसने ऐसा क्यों किया, क्या रीजन था, इसके लिए तो देखो आपको सारे एपिसोड देखने पड़ेंगे। और सच में यही एक रीजन है जिससे आप इस पूरी सीरीज को देखना चाहोगे। एक तरफ ये स्टोरी चलती है और साथ ही साथ जो ये टीनेजर है सत्रह साल की उम्र में जब इसको पावर मिलती है, मार्क, ओमनी मैन के ओमनी मैन का जो बेटा है उसका नाम है मार्क, जो इसका सुपर हीरो बनता है, इसका अपना नाम रखा होता है invincible. जब इसको पावर मिलती है तो एक तरफ यहाँ पर ये अपनी सोसाइटी में जो ये समाज है इसके अंदर अपने आप को काबिल साबित करने के लिए ट्रेनिंग कर रहा है, लोगों को बचा रहा है, साथ ही साथ इसकी एक रिलेशनशिप, लव रिलेशनशिप या रोमांस जो भी है, एक ये लाइफ दिखाई जाती है और एक नए गार्डियन ऑफ गैलेक्सी का निर्माण होता है, उनकी ट्रेनिंग भी दिखाई जाती है। तो ये एक तरफ ये स्टोरी चल रही है और साथ ही साथ जो इसके पिता ने इन सब गार्डियन, जो पुराने गार्डियन ऑफ गैलेक्सी है, इनको मार दिया, इस एक साथ ये भी स्टोरी चल रही होती है, जो काफी अच्छी चीज है। मैंने invincible animated series के हर एपिसोड का वेट किया ये जानने के लिए यार अब अब क्या होने वाला है, अब इसके पिता का बारे में इसको पता चलेगा कि इसने इसके पिता ने ही ओमनी मैन ने गार्डियन ऑफ गैलेक्सी को खत्म कर दिया है। इसलिए मतलब भाई साहब जो क्यूरियोसिटी बनी वो कमाल की थी और इस इंतजार में था कि कब ओमनी मैन और उसका बेटा मार्क आमने सामने आएंगे और उनकी कब फाइट होगी। देखो फाइट होनी तो लाजमी थी, क्या मतलब उस सीरीज का फायदा ही क्या जिसमें अगर बाप और बेटा दोनों मिल जाएं और फिर मतलब जो इससे क्या मतलब बनता है। तो ये फाइट होनी ही होनी थी, ये कोई स्पॉइलर नहीं है यार, ये तो कॉमन सेंस है, हर कोई इंसान लगा ही लेगा। तो अब सवाल उठने लगे कि यार कौन जीतेगा कौन हारेगा, जीतेगा तो कैसे जीतेगा और हारेगा तो कैसे हारेगा, मतलब कौन क्या, मतलब बहुत सारे सवाल। देखो जैसे मैंने इसकी एंडिंग सोची थी कि यार इस वे से इसकी एंडिंग होगी, अच्छाई जीत जाएगी बुराई हार जाएगी, लेकिन ऐसा नहीं है। इन्होंने थोड़ा सा कॉन्सेप्ट इन्होंने चेंज कर दिया जो काफी अच्छी चीज है, प्रिडिक्टेबल नहीं रही ये एनिमेटेड सीरीज जो इंटरेस्ट क्रिएट करती है। स्टोरी मुझे इसकी काफी ज्यादा अच्छी लगी और इसकी एनिमेशन देखो शुरुआत में तो एनिमेशन मुझे ठीक ठाक ही लगी, लेकिन जब इसकी आदत पड़ गई चालीस से पैंतालीस मिनट एक एपिसोड के ऊपर देख रहा हूं तो इसकी एनिमेटेड सीरीज जब ये जो एनिमेशन है इस एनिमेटेड सीरीज की इसका आठवां एपिसोड खत्म हुआ तो मुझे काफी ज्यादा अच्छी लगने लगी। और एक बात और, ये बच्चों के लिए बिल्कुल भी नहीं है, सच में मैं इस बात पर जोर दे के बोल रहा हूँ, हाँ ये बच्चों के लिए बिल्कुल भी नहीं है। अब बात करना एक एक चीज और भूल गया मैं भूल गया, इसका एट्थ एपिसोड और इसके सातों एपिसोड, इनके बारे में मुझे बात करनी है सच में, मेरा अंदर मतलब मतलब अपने आप को मैं रोक नहीं पा रहा हूँ। देखो थोड़ा सा ही बात करूंगा, स्पॉइलर नहीं दूंगा। इसका एट्थ एपिसोड एक तरफ, इसके सातों एपिसोड एक तरफ, जो जिस लेवल की इन्होंने जो फाइट दिखाई है, मतलब उसे फाइट कहूं या ना कहूं, मतलब जो भी लड़ाई इन्होंने दिखाई है इतनी भयंकर, इतनी बेरहम, मतलब बहुत जबरदस्त मुझे लगा, बेरहम जबरदस्त सब, मतलब बहुत बढ़िया जो था वो एट्थ एपिसोड था। और इसके एट्थ एपिसोड की वजह से ही मैं इस एनिमेटेड सीरीज को मैं देना चाहूंगा nine point five out of ten star. अगर आप लोगों ने ये एनिमेटेड सीरीज नहीं देखी है तो जाकर देख लेना। हाँ अब आपका सवाल यही उठेगा ना कि यार क्या हिंदी में मिलेगी या इंग्लिश में मिलेगी। इसमें एक अच्छी न्यूज़ ये है कि आपको इसमें हिंदी के लिए मदद मिल सकती है क्योंकि इसके अंदर हिंदी सबटाइटल अवेलेबल है, लेकिन ये हिंदी हिंदी डब में नहीं मिलेगी। और जिन्होंने इस एनिमेटेड सीरीज को देख लिया तो प्लीज़ कमेंट करना कि आप लोगों को ये एनिमेटेड सीरीज कैसे लगी, इसकी कहानी कैसी लगी, इसके एनिमेशन कैसे लगे, आपका फेवरेट क्या रहा, कौन सा फेवरेट मतलब एपिसोड रहा। बहुत सारी बातें एक ही सांस में बोल गया। तो बस आज के लिए इतना रखते हैं इस वीडियो में। Thanks for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।